हे यहवा, मैं तुझे सराओंगा, क्योंकि तुने मुझे खीच कर निकाला है और मेरे सत्रों को मुझे पर आनन करने नहीं दिया हे यहवा, तुने मेरे प्रान अदुलोग में से निकाला है, तुने मुझे को जीवीत रखा और कबर में पढ़ने से बचाया है क्योंकि उसका क्रोध तो छन भरका होता है, परन्तु उसकी प्रसंता जीवन भरकी होती है, कदाची रात को रोना पड़े, परन्तु सबेरे आनन पहुँचेगा हे यह हुआ, अपनी प्रसंता से तुने मेरे पहार को डिर और स्थिर किया था, जब तुने अपना मुझ फिर लिया, तब मैं घबड़ा गया जब मैं कबर में चला जाओंगा, तब मेरे लहूस से क्या लाब होगा, क्या मिट्टी तेया धन्यवाद कर सकती है, क्या वो तेरे सच्चाई का प्रचार कर सकती है तुने मेरे लिए विलाब को निति में मड़न दाला, तुने मेरा ठाट उत्रवा कर मेरे कमर में आनन्द का पड़ुका बांदा है, अन्ती में चलूख साथ मिलके पढ़ेंगे ताकि मेरा आत्मा तेरा भजन गाती रहे और कभी चुप ना हो, है मेरे पढ़मेश्वर या हुआ, मैं सर्वदा तेरा धन्यवाद करता हूआ इस अच्छा बजन सेता दो परवेशन ने दिया अच्छा बजन सेता से अच्छा बजन सेता अच्छा बजन सेता कीजिए इस छोड़ी विंती आपके हाद मुझे तो सुनो ग्रहें का आमेन इस दर परमेश्वर का दास दावूद करता है कि है यहोवा मैं तुझे सराओंगा क्योंकि तूने मुझे कीज़ कर निकाला है और मेरा शत्रूम को मुझे पर आनंद करना नहीं दिया है हाललूया यह दावूद का कहना है कि परमेश्वर को मैं इसलिए उसको सराओंगा क्योंकि उन्होंने मेरा जीवन का अंदर जब में बहुत गहराई हाललूया वू उतना पाप का अंदर में पड़े थे परमेश्वर ने उदर से मुझे को कीच करके बाहर के और निकाला था हाललूया परमेश्वर को जब इन्होंने कहता है कि सराओंगा उसके यह मतलब नहीं है कि अगर हम लोग परमेश्वर का नाम नहीं पुकारेगा तो परमेश्वर एक्सौल्ट है यानि इंग्लिश का वर्ट्शन में उससे ऐसा लिगा है Lord I will exalt your name I will lift up your name कहने का यह मतलब न नहीं करेगा उसको आरादना नहीं मिलेगा इसा नहीं होता है हाललूया जब तक प्रभु का नाम को हाललूय उंचा शब्द नहीं पुकारेगा तब तक वो महिमा उसको ऊपर नहीं मिलेगा ऐसा नहीं होता क्योंकि वो महिमा का योगी है वो आरादना का योगी है हम लोग इसलिए हाललुया कहाना जाता है कि परमेश्वर को सराऊंगा, क्योंकि उन्होंने मेरा जीवन का अंदर भलाई किया है, हाललुया, उसने मेरा जीवन को किच्चर का अंदर से बाहर के और निकाला है, इस पजन सगिदा का प्रदी अबर हम पढ़ते हैं, तो इसका, हाललुया, प्रश्टमूमी को जब हम पढ़ते हैं, एक चीज़ हम को पता जीए, ये इश्व मसी का उन्रामधिन का बारे में, उसके रसरेक्शन का बारे में, दावूद ने हाललुया, दर्शन पाकर के लिखा हुआ एक पाजन संगिदा है, इश्व मसी का बारे में, उन्होंने लिखा है, इश्व को किस तरह परमेश्व ने खड़ा किया है, हाललुया, उसका बारे में एक एक रगए हम लोग पढ़ते जाएंगे, तूसरा बज़न ज़रा पढ़िए, यानि कि इदर इश्व मसी का बारे में, दावुद एक दर्शन पाकर के कहता है कि, मैं भी हाललुया कबर में पढ़ने वाले थे, उसी तरह अगर तराई का अंदर में गिर गया था, लेकिन सिर्फ आपका वज़े से आज मैं जीवित हूँ, हमको पता है, इश्व मसी जब इस दर्ति में हाया, हर एक चीज़ जब हो करते थे, उससे पहले हमेशा परमेश्वर से आज्या मांगते थे, लासरस का कबर का सामने, जब इश्व मसी को हम देख रहा है, इश्व मसी उदरा करके, उपर की और उन्होंने देखा, उपर की और देखरके उन्होंने सबसे पहले धन्यवाद दिया है उन्हों धन्यवाद देखरके युवन अकसु समजर 11 अधियाए 12 अधियाए में इसका बारे में उदर हम स्पश्रूप से देखता है कि इस उपर की और देखा और परमेशन को धन्यवाद कहा और धन्यवाद करते हुए उन्हों ने ये कहा प्रभू आपका धन्यवाद क्यूंकि आपने मेरा दुभाई को सुन लिया है और इदर जितना भी रोग इकटा है उन लोग को जानना है कि आपका आज्ञा से मैं इदर आया है करके पांच हजार लोगों जब उसका सामने आया सिर्फ उसका हाथ में जब पांच रोटी मिली थी दो मचरी को पकट करके उन्होंने सबसे पहले उपर की ओर देखा है युगना कसु समझार छटा आदियाए में उसका बारे में लिखा है युशु ने उपर की और देखा उस रोटी को अपना हाथ में ले लिया और दन्यवाद करना शुरू किया है हर एक चीज़ पर जब वो उपर देखर के परवेश्वर का आँख्या कारी बन करके परवेश्वर का आँख्या मान करके वो इस दर्थी में रहा है हर एक चीज़ जब वो करते थे परवेश्वर का आँख्या का इसाब से वो करते आ रहे है अभी फिलाल जो है उसको दर्शन में पा करके दर्शन में देख करके हल दावुद करता है कि हे यहोवा तूने मेरे प्रान अधो लोग में से निकाल दिया है हललुया तूने मुझको जीवन रखा और खबर में पढ़ने से बचाया अगला वक्य चार पत्मे यानि कि अभी धन्यवाद करने का बाद आगे जितना भी लोग इस वजन सगद को पढ़ने वाला है उनका एक आदेश परमेश्वर का दास दे रहा है कि यहोवा का भक्तौम हललुया उनका भजन गाओ और जिस पवित्र नाम से उसका स्मरन होता है उसका धन्यवाद करो हललुया इसलिए हमेशा हम लोग आरादना जब स्तुदी आरादना प्रारतना हो हो आरादना हो सब कुछ करने से सबसे पहले हम लोग क्या करता है दन्यवाद करकर के स्तुदी करता है हललुया कारण यही है क्योंकि हललुया इदर लिका है कि है परमेश्वर का भक्तौम उसका भजन गाओ और जिस पवित्र नाम से उसका स्मरन होता है उसका दन्यवाद करो क्योंकि उसका क्रोध तो शन भरका होता है परंद उसकी प्रसन्दा जीवन भरकी होती है हाललुया, हाललुया, उसका क्रोध जो है शन भरकी होती है जब परमेश्वर क्रोधित हो जाता है वो संद भरकी होता है और लेकिन उसका प्रसनला जो है जीवन भरकी होता है हललुया परमेश्वर क्रप्र कोल्द करता है हललुया सिर्फ जब पाप को देखते हुए परमेश्वर कोल्दित हो जाता है हललुया इसलिए ईश्यू को अभी मैंने जो एश्यू का बार में बटाया एश्यू को हमेशा साथ देने वाले थे उसका हलारपरमिशर पिदा हमेशा उसका संग रहने वाला आत्मी हालेलुए सबसे पहले उसका बार में जो गवाई दिया है वो परितरात्मा से भरिबूर ले लिया कालवेरी क्रूश पर जब चड़ा है जब उसको कालवेरी क्रूश पर परमेश्वर ने नीचे की और जब देखा उस वक्त इशू पर नहीं देखा बलकि आपको देखा बलकि हमको देखा है आपका जगा और मेरा जगा जब ईशु मसी ने उस क्रूश पर आपका जगा और मेरा जगा जब उन्होंने ले लिया था तब परमेश्वर ने उसको मूर को क्याग किया है फेर लिया है उस वक्त बहुत कडिना से उन्होंने चिलाना शुरू किया रो रो करके उन्होंने प्रार्तना शुरू किया उन्होंने बोला परमेश्वर आप भी मुझको त्याग लिया है ये सच में ईशु मसी को त्याग नहीं कर सकता है अपना इकलवता पुत्र को बिल्कुल त्याग नहीं दे सकता है लेकिन जब अपना पुत्र का अंदर पूरा इस दुनिया का तमाम लोगों का पाप को जब उसका शरीर का अंदर उन्होंने ले लिया है परमेश्वर उसको त्याग लिया है लेकिन थोड़ी श्यंक के लिए, थोड़ी देर के लिए, लेकिन उसका बादा इसलिगा, उसका प्रसन्नदा जीवन भरकी होती है, ईश्यू का मृत्ति होने का वज़े से, उसका जी उड़ने का वज़े से, आज हम सब लोग भी जीवी थे, हालेलुया, उस परमेश्वर का निकट जाने के लिए हम सब लोग काम्याब नहीं थे उस परमेश्वर का पास जाने के लिए उसका तबू में आने के लिए उसका चरणों में गीत गाने के लिए उसका शरन लेने के लिए हमारा जीवन का अंदर कुछ खूबी नहीं था सिर्फ इशू मसी का वज़े से उसका चचरणों में जाने के लिए आज भी इदर आ करके हाथ उपर करके आगर हम प्रारत ना करता है आराद ना करता है हालेलुया उच्छा सर में उसका आराद ना करता है तो सिर्फ वज़े यही है कि परमेश्वर ने उनके लिए हम सबों के लिए उसका हालेलुया जीवन को कुर उसका बारे में कहा था, उत्पति का खिदाब, हाललुया, 28 अधिया, उसका 18 वजन में इसे लिगा है, हाललुया, और होते हुए, उन्होंने, हाललुया, उदर से, उस याकुब ने उदर से खड़ा होकर उसी तरह निकाल लिए 28 का 18 ज़र बढ़िए उत्पती का खिदाब उसका 28 का 18 और भोर को याकुब उठा हाललुया बस वो काफी है भोर को याकुब उठा हाललुया यानि कि उसका समस्य अगर देखेगे तो वो उठने वाला आत्मी नहीं थे दर का वज़े से वो सोने के लिए गया कदापी रात को रोना पड़े फिर भी सुबे सबेरे में आनंदित हो जाता है रात को जब वो सोने के लिए गया उसका आवस्ता इस तरह नहीं था बहुत ज्यादा भाय उसका आंदर था एक तरफ से जंगली जानवर का वज़े से दूसर तरफ में कोर अंदगार का वज़े से दीसर तरफ से अपना खुद का भाई उसको माल डालने का उस चकर में वो बहुत ज्यादा और भाय से चकित है फिर भी भोर में उसको उड़ने के लिए परमेश्व नावसर दिया निकाल दिये युहना का सुसा माजार 21 सद्या है उसका चार पदा दूसरा आत्मी निकाल लिए प्रेरदों का काम उसका 16 अधिया है उसका 35 बोर होते हुए ईशू किनारे में आकर के हाले कड़ा हो गया हालेलूया ऐसा एक रात था पत्रस का जीवन में पूरा रात उन्होंने मेहनत किया हालेल लेकिन कुछ भी पगट नहीं पाया रात और रात बहुत कुछ उन्होंने मेहनत किया लेकिन कुछ भी पगट नहीं पाया लेकिन बोर होते हुए ईशू मसी आलेलूया उनके लिए कुछ तैयार करके उदर रहे थे क्या तैयार करके रहे थे थोड़ा सा आख पर उसका अंदर एक रोटी और उसके लिए मचली जिस चीज के लिए वो लोग पकटने के लिए गया था हालेलूया मान लीजिए अगर हालेलूया आप लोग बहुत आधिक तर लोग मेहनत करना वाला लोग है अगर आप लोग मेहनत करते हैं तो जरूर आपको पता है हावर मेहनत का वजे से आपका ये दूप हो या सर्दी हो या कुछ भी हो इसके मौसम का बिल्कुल आप चिंदा नहीं करेगा अपना आपसे क्या करेगा वैस्थ रहेगा पेंडिंग करना वाला उसका उपर वैस्थ टीचेस लोग उसका अंदर यारीकी जो कुछ भी काम पर अगर आप वेस्त है तो उदर का माधावरन को कभी कभी अम नहीं देखा है। हालेलुया एक चीज़ हम करके जा रहे हैं तो बिलकुल हम यह नहीं सोचेगा कि हमारा शरीर का अभी अभी तक हम लोग अधितर लोग अधितर लोग अभी गाड़े थे पाव तोड़ा सा दुग रहा था हम गोभी अईसा लगा था बैटने कि लिए लेकि जब मैं अभी इद और उसका साथ बाकी साथ लोग मिलकर के जो मचली पकटने के लिए गया उस रात उस लोग ने कुछ भी नहीं पकट बाया कुछ भी नहीं पकट बाया तो उनका शरीर बहुत ज्यादा तंदा हो बहुत महनत किया लेकि कुछ भी अगर कुछ पकटता है तो इस तंदा जो है उसका शरीर में जो आने वाला टंड़पन जो है वो लोग बिल्कुल उसका चिंदा नहीं करें क्योंकि उतना ज्यादा मचली को पकट लिया है आनद हो गया तो बाकि सब कुछ वो लोग फूल जाएगा लेकिन अभी जो है मेहनत करने का वज़े से उसका बावजुद भी कुछ भी नहीं पकट पाया तो जरूर जो है उसका शरीर के लिए अभी क्या चाहिए आँख चाहिए रभू ने उसको तयार करके रखा है हालेलुया उसका शरीर के लिए जो चाहिए रभू ने उसको पहले से ही तयार करके रखा है और उनके लिए खाना के लिए वो लोग मचली पकड़ने के लिए गया परमेश्व ने उदे उसको क्या किया पका हुआ मचली को उनलोग के लिए रखा है कास करके रोटी भी उनके लिए तयार करके रखा है हालेलुया गुरा रात मेहनत करके हार मान करके जो आया है, उसके लिए बिल्कुल ये काम्याब ने उसके लिए ये खाना पीना का वेवस्ता देने के लिए वो बिल्कुल काबिल नहीं थे फिर भी परवेश्चन का दया ज़रा देखिए एक रात कभी-कभी हमको रोना पड़ता है, कभी-कभी हमको ऐसा लगता है हालो यह सोला दिया इतरा निकालिए वो प्रेरदों का कम सोला दिया उसका 35 जरा पड़िए देखिए जब दिन हुआ तब उन लोगों ने हाकिमों से कहला पेचा उस रात उन लोगों का जीवन का अंदर एक अच्छा रात नहीं था बहुत ज्यादा मार प उसका कपड़ा को भाड़ दिया है हाललुया उन लोगों को नंगा कर दिया है हाललुया और उन लोगों को क्या किया है बहुत ज्यादा मार किया है और यही हाकिमों ने सुबे उसका आगला दिन जब दिन हुआ यही लोग उदर आ करके कहला पेजाए उन लोगों को पड़ता है लेकिन कई देर के लिए होता है जरूर हमारा जीवन में वो दिन आएगा हालेलुया हालेलुया हमेशा रात नहीं है इदर इससे लिगा है हालेलुया कदाचित रात को रोना पड़े परंदु सबेरे आनंद पहुंचेंगा हालेलुया कितना लोग विश्वास करत मेरा इस दिन का यह रात जो है निकल जाया जाएगा मेरे लिए हाले परमेश्वर्ण उस अनिगर का वो दिन लेकर आएगा पढ़ेंगे उसका 11 बचन बचन सरिदा 30 का 11 तुने मेरे ताट उतरवाकर मेरे कमर में आनंद का पटवा बांधा तुने मेरे लिए विलाब को नृत में मदड़ लाला यानि कि मेरा जीवन अगर देखेगा तो विलाब से जाने वाला एक जीवन था मेरा संगर से में घूसर रहे थे हललुया, मेरा कपड़ा जो है तुने मेरा टाट उतरवा कर मेरा कमर में आनंद का पटुगा बांदा है हललुया, यानि की एक नया वस्त्र आपका उपर परमेशन ने दिया है आपका उपर आपको पता है हललुया, यूसफ का बारे में यूसफ का जीवन का अंदर उसका बिदा ने प्यार से उसके लिए एक कपड़ा दिये थी सिर्फ इस कपड़ा का वज़े से उसका बिदा का वज़े से पिदा से जो मिला हुआ उस कपड़ा का वज़े से उस बाई बहन लोग का अंदर एक हललुया ये ये आया उसका उपर एक जलसी आया आँखिर में उसको हालुला माल डानने के लिए भी उलोग विज़ार इस कपड़ा का वजे से किया है हललुया आगे हम देखता है उस कपड़ा को उन लोग निकाल दिया है और भाड दिया है उसको क्या किया है लेहू का अंदर उसको हाललय मिला करके उसका पिदा का पास ले करके उधर जा करके दिखाया यही ना जो कपड़ा आपने दिया है यही ना आपका बेटा का कपड़ा उसको क्या किया सिम्भ उसको खा लिया है बस उसका आपने प्यार से दिया हुआ उस कपड़ा मेरा पास है इतना से नहीं अभी जो है उसको बाद में उसको हाललुया बेच दिया है गंगाल का रूप में उसको बेच दिया है अभी उसका वस्तर क्या है पता है गंगाल का वस्तर है उदर से उसको ले लिया है पुतिवेर का फबन का अंदर आया है उसका अंदर भी पुतिवेर का बीवी जो है इसी कपड़ा को लेकर के उसका सामना गलत हाललुया सबूत लेकर की आया हाललुया उदर भी इस कपड़ा का वज़े से वो लेजिद हो गया है लेकि मेरा प्रियोम आखिरी 45 अधियाई में जब हम पहुंचता है उदर आई से लिगा है उसको वस्तर देख करके उनलों को पता चला ये उदर का प्रदान मंदरी है हाललुया परमेश्वर ने उसका वस्तर को बदल दिया है हाललुया परमेश्वर ने उसका वस्तर को बदल दिया है हम सब लोग भी उसी तर इधर भी अभी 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 मेने वही पढ़ करके सुना है 16 अध्याय का 22 वजन में भी हाकिमों ने हालेलुया स्रीलास और पॉलोस का वस्त्र को हालेलुया भाड़ करके निकाल दिया है और सुबह होते हुए उसको वक्तर वापस दिया है हालेलुया निकाल लिए गयलातियों के किदाब उसका तीसरा अध्याय है पचीस और चबवीज दरा पढ़िए गयलातिती तीन का पचीस और सबीज 25-26 और तुम में से जितनों ने मसी मेर बप्तिस्मा लिया है उन्होंने मसी को पहन लिया है हालेलुया यारि कि आपका वस्तर को परमेश्वर ने बदल दिया है अभी आपका वस्तर क्या है वो परमेश्वर ने दे दिया है हालेलुया अभी आप मसी को पहन लिया है अभी मैंने जो पहना हुए इस शट को आप जैसा देखता है वैसा मेरा शरीर को जैसा ये कवर करता है उसी तरह आपका शरीर का ऊपर परमेशन ने क्या किया जितनों ने बक्तिस्मा लिया है उसका ऊपर आपने मसी को पहन लिया है जो लोग आपको देखता है, पहले मसी को ही देखेगा, आपका शरीर को वो नहीं देख पेगा, आपका शरीर का अंदर जो कुछ भी दाग है, वो बिल्कुल नसर में नहीं आएगा, क्योंकि आप अभी किया किया है, आपको परमेश्वर ने उसका हाललुया वस्त्र का जैसा आपको परमेश्वर ने उसका शरीर से आपको हाललुया लिपड़ दिया है, हाललुया करें कि यह मतलब है मेरे प्रियों, हमारा वस्त्र को परमेश्वर ने बदल लिया है, आज आनंद का उस वस्त्र हम सबों का जीवन में परमेश्वर ने दिया है, हाललुया और आगे आ आत्मा तेरा भजन गाती रहे और कभी चुपना हो हालेलुया ये सब कुछ आपने मेरा जीवन में किया है ये सब कुछ सुभीगार करने के लिए में बिल्कुल काम्याब नहीं थे आप ये सब कुछ मेरा जीवन में इसलिए किया है आपने हर परमेशन को देख करके बोलना है परमेश्र आपने विवस्त्र मेरे लिए हुआ है, आपने कुछ भी गुणा नहीं किया है, आपने कुछ भी पाम नहीं किया है, यह सब कुछ सहर करने के लिए, आपने मेरे लिए, मेरा वज़े से आपने नंगा किया है, आपको उस तरह का अवस्ता का अंदर से जाना पड़ हाललुया और इसलिए आज उस परमेश्र जीवित है उस परमेश्र को हाल ईशु मसी को विदा परमेश्र ने मुर्तियों से जी उठा इसलिए हम सब लोग भी उसका वज़े से जीवित है हाललुया उस परमेश्र को पहनने के लिए उस परमेश्व का एक वस्त्र का जैसा उसको पहनने के लिए एक नया मुखा इस परमेश्वर यहोग हमसाओं को उपर दिया है इस ताकि मेरा आत्मा तेरा भज़न काती रहे और खवी चुपना हो हे मेरा परमेश्वर यहोवा मैं सरवदा तेरा धन्यवाद करता रहूँगा मेरा प्रियों धन्यवाद करने के लिए हाजारों, हाजारों, दस हाजारों हाललुया, हमारा सामने हाललुया, अलग-अलग रीसंस है पहुत ज्यादर रीसंस है हलो इसलिए दन्यवाद करने के लिए जब भी आपको मौका मिलता है पीजे नहीं हट रहे करा है हालेलुया हमेशा जो लोग परमेश्वर का प्रदी दन्यवाद करता है वही लोग को परमेश्वर इस्तमाल करते हुए इस बाइबल में आप देखता है इस बाइबल में जितना भी लोग को फरमेशों ने इस्तमाल किया है तमाम लोगों फरमेशों का चर्णों में दीन हो करके नमर हो करके अपना आपको जो लोग समर्पित किया है वो ही लोग को फरमेशों ने कड़ा किया करके इस बाइबल बतलाता है इसका मदलब यही कि बैबल का अंदर चितना भी लोग का बारे में कभी-कभी हम यही सोचता है कि अगर दाउद ने जो पाप किया उसका अंदर नहीं लिखा है तो मुसा ने एक आद्मी को मार दिया उसका बारे में नहीं लिखा है तो हालेलुया, सलोमोन का आकर में, उसका जीवन में क्या हुआ है, उसका बारे में, अगर इसका अंदर नहीं लिका है, तो, कितना अच्छा हुआ था, क्यों यह सब कुछ इसका अंदर लिया है, अबरहाम का बारे में, अबरहाम ने जो गलती किया है, साराई ने जो गलती किया ह पत्रस ने जो दोका दिया है, इस सभी का बारे में बाइबल का अंदर क्यों दिया है, कभी-कभी हम लोग सोचता है, नेगेटिव चीज़ों को बिलकुल चर्चा नहीं कर लेकिन, इसका अंदर आधिक तरह देखेगा, तो बहुत ज्यादा नेगेटिव किया हुए लोगों क सोचता है, इस मुश्किलों में से सिर्फ मेरा ही जिन्दगी ऐसा है, बिलकुल नहीं, आप अच्छा से वजन पढ़ करके देखिए, आपका जैसा कम से कम एक आत्मी को इसका अंदर आप देखने के लिए मिलेगा, हालेलुया, उसका जीवन में परमेश्र ने किस तरह बद आने के लिए हम सबूं का जीवन में आपने हावस्तर दिया इसरी दन्यवाद, अच्छा भाजन साज्चत दिया, इसरी दन्यवाद करता है, आगे 11 कारिक्रम का अंदर आपका बड़ा उबस्तित होने के लिए हम सबूं को समर्पन करता है, आशिष्य पर दीजिए, इतनाम से, आमें, आमें, आमें.